हेलो नमस्कार, मैं कुंदन सिंह, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल TVL Coaching में बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम 2019 पॉलिटेक्निक ENTRENCE EXAM में जो मैथ का सवाल पूछे गए थे 30 क्वेश्चन, उन तीन तीसों क्वेश्चन का हम सोल्यूशन बारी बारी से देखेंगे। तो आप मेरे चैनल पर यदि नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और हम इस चैनल पर इसी तरह के वीडियो अपलोड करते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लगातार इस वीडियो पर बने रहिए और इस वीडियो से लाभ उठाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैथ का फर्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल है, एक व्यापारी अपने स्टोर से खरीदी जाने वाली वस्तुओं पर 10% की छूट का विज्ञापन देता है। ठीक है, साढ़े छः सौ रुपये मूल्य का एक कुकर, पाँच सौ रुपये मूल्य का एक हीटर और पैंसठ रुपये मूल्य का एक बैग खरीदने वाले ग्राहक को कुल कितनी छूट मिली? मतलब प्रत्येक वस्तु पर 10% छूट मिल रहा है। तो तीन वस्तु ये खरीदा है, तो तीनों तो तीनों वस्तु का कुल मूल्य कितना हो जाएगा? साढ़े छः सौ रुपया प्लस पाँच सौ रुपया प्लस पैंसठ रुपया, सबको जोड़ेंगे तो कितना हो गया? पाँच छः पाँच ग्यारह की खर्च एक पाँच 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 छः ग्यारह के बारह, बारह सौ पंद्रह रुपया टोटल हो गया। अब इस पर कुल छूट कितना है? कुल छूट दिया हुआ है 10%, तो हमको कुल छूट निकालना है। तो बा, आ, कुल राशि का 10%, तो कुल राशि कितनी है? बारह सौ पंद्रह, और का के जगह पर गुना और दस बटा सौ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, काट काटेंगे तो एक सौ इक्कीस दशमलव पाँच रुपया, यही हमारा राइट ऑप्शन होगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा हमारा सही उत्तर होगा, एक सौ इक्कीस रुपया आठ आना हमारा सही उत्तर होगा। इस तरह अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल है, एक आयताकार टीन सीट बारह सीएम लंबी और पाँच सीएम चौड़ी है। तो ये आयताकार टीन हो गई जिसकी लंबाई है बारह सीएम और चौड़ाई है पाँच सीएम।
इसे लंबाई में इस प्रकार रोल्ड किया जा, जाता है कि आमने सामने के सिरों का एक दूसरे से स्पर्श करते हुए बेलन बनाया जा सके। तो बेलन का आयतन निकालना है, मतलब इसी आयत से हमको एक बेलन बनाना है, ठीक है। और किसके अनुरूप, तो लंबाई के अनुरूप हमको बेलन बनाना है। तो इस तरह हम इसको फोल्ड करके इस तरह इसको फोल्ड करेंगे तो ये इस तरह होगा बेलन। ये जो आयत की जो चौड़ाई है ये तो सेम ही रहेगा, पाँच था पहले से भी और अभी भी पाँच है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमको त्रिज्या मालूम करना है, त्रिज्या नहीं दिया हुआ, इसको मोड़ेंगे, मोड़ा गया है इस तरह, यह बारह सेंटीमीटर है तो इसको मोड़ कर इस तरह किया गया है तो, तो इसकी परिधि भी तो बारह सेंटीमीटर होगी, होगी ना। तो सी बराबर बारह सेंटीमीटर, तो परिधि का फॉर्मूला क्या होता है, वृत्त की परिधि क्या होता है टू पाई आर बराबर बारह सेंटीमीटर, दो छः के बारह और पाई गुना में इधर भाग में आर बराबर कितना आ गया छः बटा पाई सेंटीमीटर आ गया। ये आर का वैल्यू है, त्रिज्या का वैल्यू है। हमको निकालना क्या है, हमको बेलन का आयतन निकालना है। अब बेलन का आयतन का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई के जगह पे बाईस बटा सात, चाहे पाई ही रखिए क्योंकि पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, और आर के जगह पे छः बटा पाई और गुने छः बटा पाई दो बार लिख सकते हैं क्योंकि पावर में दो है, और एच के जगह पे हम क्या लिखेंगे पाँच, एक सौ अस्सी बटा पाई सेंटीमीटर स्क्वायर आया। तो ऑप्शन की बात करें, यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर होगा, एक सौ अस्सी बटा पाई सेंटीमीटर क्यू होगा आयतन, इसलिए क्यू में रहेगा, ठीक है। इस तरह अगला प्रश्न आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सवाल ध्यान से थोड़ा सुनिए। क्वेश्चन है सात सी एम आधार त्रिज्या वाले चौबीस सी एम ऊंचे शंकु, तो शंकु पहले बनाते हैं जिसकी त्रिज्या कितनी है, इस शंकु की त्रिज्या है सात सी एम और ऊंचाई है चौबीस सी एम, ओके। के लिए कितने क्षेत्रफल की लोह चादर की आवश्यकता होगी। यहाँ पे जो लोहा की चादर जो लग रहा है, लोहा की चादर यहीं यहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा और नीचे वृत्ताकार सतह के लिए लगेगा। तो लोहा का चादर का जो क्षेत्रफल है उसी को हमको निकालना है। तो यहाँ पर मान लेते हैं ए बी सी और यहाँ ले लेते हैं हम ओ, ठीक है, त्रिभुज का अनुसार। तो आगे बढ़ते हैं, आप ध्यान से देखिए, एच का मान दिया हुआ है कितना चौबीस सी एम, आर का मान दिया हुआ है सात सी एम, ठीक है। हमको निकालना क्या है, हमको तिर्यक लंबाई इसको निकालना है, ठीक है। तो त्रिभुज ए ओ सी से चले, समकोण त्रिभुज ए ओ सी सी से चले तो क्या हो जाएगा, तिर्यक लंबाई एल बराबर हो जाएगा रूट ओवर ट्वेंटी फोर का स्क्वायर और प्लस सेवन का स्क्वायर। तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर क्या होगा, फाइव सेवन सिक्स और प्लस फोर्टी नाइन ऐड करेंगे तो फिफ्टीन के five carry one, seven four eleven, twelve के two carry one, five one six. इसका वर्गमूल कितना है, पच्चीस। तिर्यक लंबाई कितनी निकल के आ गई, पच्चीस सेंटीमीटर तिर्यक लंबाई निकल के आ गई। अब हमको क्या निकालना है, चदरा का क्षेत्रफल, चदरा का क्षेत्रफल निकालना है। तो इसको भी ऐड करेंगे और वृत्ताकार सतह की का भी ऐड करेंगे। तो वृत्ताकार सतह के लिए क्या हो जाएगा फार्मूला, पाई आर स्क्वायर, और इसके लिए क्या होगा फार्मूला, पाई आर एल, ठीक है। तो पाई के जगह पे बाईस बटा सात और गुने आर के जगह पे पच्चीस गुने पच्चीस और प्लस बाईस बटा सात आर के जगह पे पच्चीस और एल के जगह पे हम क्या लिखेंगे, सॉरी आर, इस तरह इसको पुट करेंगे। पाई के जगह पे बाईस बटा सात, आर के जगह पे सात गुने सात, अब बाईस बटा सात और गुने सात और गुने एल के जगह पे क्या लिखेंगे पच्चीस, सात से सात कैंसिल, सात से सात कैंसिल, बाईस होता है एक सौ चौवन आप प्लस साढ़े पाँच सौ ऐड करेंगे इसको, जीरो नहीं चार पाँच चार पाँच जीरो चार चार पाँच पाँच दस के जीरो हासिल एक पाँच एक छः हासिल सात, सात सौ चार, सात सौ चार सी एम स्क्वायर हमारा राइट ऑप्शन आया। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर होगा। इस तरह हम अगले वाले प्रश्न को बोर्ड पर देख सकते हैं। सवाल है पी एक कार्य को नौ दिन में करता है, ठीक है, क्यू पी से पचास परसेंट अधिक सक्षम है, मतलब उससे अधिक काम करता है, तो क्यू को उसी कार्य को करने में कितना समय लगेगा। पहले जो दिया हुआ है उसको हम लिखते हैं, आप बोर्ड पर ध्यान से देखिए। प्रश्न के अनुसार हम देखेंगे तो P और Q का जो रेशियो है three by two ratio one के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप ध्यान से, तो P के द्वारा काम खत्म करने में कितना समय लगता है, लगा समय कितना है, नौ दिन, ओके। इसलिए अब निकालेंगे क्यू के द्वारा काम खत्म करने में लगा समय बराबर क्या हो जाएगा, हो जाएगा नौ गुने, इसको उल्टा करेंगे दो बटा तीन, तो तरीके नौ तीन दूना के छः, छः दिन हो जाएगा। यही हमारा सही उत्तर होगा कि वो उस काम को छः दिन में करेगा और पी कितना दिन में कर रहा था, नौ दिन में। इस तरह हम यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर होगा। इसके आगे वाले प्रश्न को आप बोर्ड पर देख सकते हैं। सवाल है वह लघुत्तम संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 12, 18, 36 और 45 से विभाजित किया जाने पर क्रमशः 8, 14, 32 और 41 शेष बचे। ठीक है, तो प्रश्न के अनुसार हम इसको सॉल्व करेंगे। शेष की बात करें, क्यू की बात करें तो पहली संख्या में कितना शेष बच रहा है, 8 बच रहा है, तो 8 माइनस करेंगे। दूसरी संख्या में कितना शेष बच रहा है, दूसरी संख्या में शेष बच रहा है 14, तो यहाँ भी 4 आया। तीसरी संख्या में कितना शेष बच रहा है, 32, तो यहाँ भी 4 आया। और अगले वाली संख्या में भी बच रहा है शेष 41, तो यहाँ भी 4 आया। तो मतलब चारों का मतलब जो उभयनिष्ठ आ रहा है सेम आ रहा है। क्या आ रहा है, सेम आ रहा है। बोर्ड पे देख सकते हैं सभी उभयनिष्ठ को, और इसको हम आगे सॉल्व करेंगे। ध्यान से देखिए, इस तरह हम अब सभी का हम क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे। क्वेश्चन में सबका संख्या दिया हुआ है 12, 18, 36 और 45। एलसीएम निकालेंगे, दो से कटेगा, दो छः बारह, दो नौ अठारह, अठारह दो छत्तीस, नहीं कटेगा, ऐसे लिख देंगे। फिर दो से दो तीन छः नौ, दो नौ अठारह पैंतालीस, फिर तीन से तीन एकम तीन, तीन के नौ, तीन के नौ, पंद्रह तीन पैंतालीस, एक एक तीन पचे पंद्रह, तो दो गुने दो गुने तीन गुने तीन गुने पाँच, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह गुने पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस दूना नब्बे, नब्बे दूना एक सौ अस्सी आया। ठीक है, और चार सब में उभयनिष्ठ है तो चार माइनस कर देंगे, जो प्राप्त आएगा वही हमारा लघुत्तम समापवर्तक होगा। यही राइट हमारा ऑप्शन होगा। जो ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ये हमारा सही उत्तर होगा। अगले प्रश्न को आप बोर्ड पर देख सकते हैं। सवाल है, आयु में 8 वर्ष का अंतर होने पर दो भाइयों की आयु का एक फल 18 वर्ष बाद दोगुना हो जाएगा। छोटे भाई और बड़े भाई के आयु का अनुपात निकालना है। तो जिस तरह दिया हुआ है इस तरह हमको मानना पड़ेगा। तो हम देखिए बोर्ड पर हम मानते हैं लेट, माना कि पहले भाई की उम्र, पहले भाई की उम्र को हम क्या मानेंगे, एक्स वर्ष मान लेंगे। ठीक है, इस तरह दूसरे भाई की उम्र प्रश्न के अनुसार क्या हो जाएगा, 8 वर्ष अधिक है तो 8 ऐड कर लेंगे। ओके, अब प्रश्न के अनुसार क्या बोल रहा है, X plus ten plus X plus eight plus ten, दस साल बाद कितना दुगुना हो जाता है। ओके, तो X plus X plus eight into two दोगुना हो गया। आप बोर्ड पर ध्यान से देख सकते हैं। तो इस तरह हम इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स एक्स टू एक्स और टेन और एट और टेन ट्वेंटी एट इक्वल इधर क्या बचा, इधर बचा एक्स और एक्स टू एक्स और प्लस एट नहीं ना बचा, और इंटू टू। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो two x plus twenty eight four x और प्लस सिक्सटीन। अब एक्स वाले का एक तरफ लाएंगे तो twenty eight minus sixteen equal four x minus two x घटेगा, आठ में छः हो गया दो और दो में से एक बारह और यहाँ पर दो एक्स, दो छः के बारह छः आया, इसलिए एक्स का मान कितना आया छः। एक्स का मान आया छः, यानी पहले भाई की उम्र कितना आया छः वर्ष। इस तरह आप बोर्ड पर देख सकते हैं, इस तरह पहले भाई की उम्र कितना आया छः वर्ष। इस तरह दूसरे भाई की उम्र निकालेंगे तो मान पुट करेंगे तो दूसरा क्या एक्स प्लस एट है तो एक्स जब क्या लिखेंगे six plus eight fourteen years, मतलब एक भाई छः वर्ष का है तो दूसरा भाई कितना वर्ष का होगा चौदह वर्ष का होगा। यदि हम ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर सॉरी अनुपात निकालने के लिए कह रहा था, ठीक है, हम रेशियो निकालेंगे तो रेशियो छः बटा चौदह काटेंगे तो तीन अनुपात सात आ जाएगा। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा। इस तरह इसके आगे वाले प्रश्न को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल है, एक स्कूल के तीस शिक्षकों में से साठ वर्ष की आयु का एक शिक्षक सेवानिवृत्त हो गया, उसके स्थान पर तीस वर्ष की आयु के एक अन्य शिक्षक को नियुक्त किया गया। परिणाम स्वरूप शिक्षकों की माध्य आयु कितनी होगी? तो इसको सॉल्व करते हैं, आप बोर्ड पर देख सकते हैं। तो सॉल्व करने में इसमें कुछ दिया नहीं तो मानना पड़ेगा। तो लेट माना कि माना कि तीस शिक्षकों की औसत आयु, तीस शिक्षकों की औसत यानी एवरेज माध्य के अनुसार आयु क्या है एक सौ वर्ष मान लेते हैं, दिया कुछ नहीं है इसलिए। तो कुल आयु एम लेने पर, कुल आयु को हम क्या लेंगे एम लेने पर, ठीक है। तो प्रश्न के अनुसार क्या बोल रहा है उस तरह हम इसको सॉल्व करेंगे। Y का मान जो होगा एम बटा थर्टी के इक्वल होगा, इसको समीकरण फर्स्ट मान लेंगे। फिर से m प्लस वाई का मान क्या आएगा m plus six thirty minus sixty बटा थर्टी, इसको सॉल्व करने करेंगे हम तो m माइनस थर्टी बटा थर्टी इस तरह हो गया।
इसको हम यदि अकेला करें तो इस तरह लिख सकते हैं एम बटा थर्टी और माइनस थर्टी बटा थर्टी कैंसिल हो जाएगा तो एक आ जाएगा, इस तरह लिख सकते हैं ना, एम बटा थर्टी या माइनस वन, इस तरह लिख सकते हैं इसको, ठीक है। अब हम समीकरण फर्स्ट के अनुसार जहाँ पे एम बटा थर्टी है वहाँ पर मान भरेंगे, तो इसको समीकरण सेकंड मान लेते हैं। लिखेंगे समीकरण टू में फर्स्ट का मान रखने पर, तो टू क्या है, एम बटा थर्टी माइनस वन, तो वाई एम बटा थर्टी की जगह क्या लिखेंगे, वाई माइनस वन, तो कितना घट रहा है, एक, कितना घट रहा है, एक। इस तरह ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, क्योंकि एक वर्ष घट रहा है, यहाँ पे एक वर्ष घट रहा है, इसलिए बी नंबर ऑप्शन सही होगा। इसके आगे वाले प्रश्न को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल है, गीता से एक दशमलव तीन चार किलोमीटर की दूरी पर एक बंदूक से गोली चलाई जाती है, वह चार सेकंड बाद आवाज़ सुनाती है, तो आवाज़ की यात्रा करने की गति क्या है? इसकी गति निकालेंगे हम, मतलब चार सेकंड में इतनी गति हुई, ठीक है। आप बोर्ड पर देख सकते हैं, गोली द्वारा दिया हुआ है, गोली द्वारा चार सेकंड में तय की गई दूरी कितनी है, 1.34 किलोमीटर। इसको मीटर में बदलते हैं तो 1.34 इंटू 1000 मीटर, 1340 मीटर, इस तरह हो गया। अब देखिए हमको एक सेकंड निकालना है, एक सेकंड की गति, ठीक है, इसलिए एक सेकंड में तय की गई दूरी क्या हो जाएगी, तेरह सौ चालीस अब बटा चार, चार सेकंड में इतना है तो एक सेकंड में कितना हुआ, तो चार से भाग करेंगे, चार तीन बारह, और एक इधर इधर आए तो चार तीन बारह और चार पच्चीस बीस, तीन सौ पैंतीस किलोमी तीन सौ पैंतीस मीटर प्रति सेकंड हमारा राइट ऑप्शन होगा। चाल की बात करें तो इस तरह हम प्रति सेकंड लगा देंगे तो चाल हो जाएगा, यानी एक सेकंड में गोली 335 मीटर की दूरी तय करती है। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट ऑप्शन होगा। इसके आगे वाले प्रश्न को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, थोड़ा लंबा सवाल है लेकिन बन जाएगा, बहुत ही इजी है, थोड़ा सा लंबा मेथड पर चलेगा। एक निश्चित अवधि के 10% प्रति वर्ष की दर से अठारह सौ रुपये पर चक्रवृद्धि ब्याज इत-, इतना हो जाता है, तो समय हमको टाइम निकालना है, यानी मतलब क्या क्या दिया हुआ है इस क्वेश्चन में। आर का वैल्यू दिया हुआ है टेन परसेंट, पी का वैल्यू दिया हुआ है अठारह सौ रुपया और सी आई चक्रवृद्धि ब्याज का वैल्यू दिया हुआ है तीन सौ अठहत्तर रुपया। हमको समय का मान निकालना है। तो सी आई का फार्मूला आपको मालूम होगा, आप आठवीं में पढ़ चुके होंगे। सी आई का फार्मूला होता है P into one plus R बटा सौ के पावर टी माइनस पी, ठीक है। तो सी आई के जगह पे क्या लिखेंगे, सी आई के जगह पे हम लिखेंगे तीन सौ अठहत्तर, पी के जगह पे अठारह सौ, और वन प्लस are के जगह पे दस बटा सौ, और टी का टी रहेगा, पी के जगह पे फिर तीन सौ अठहत्तर, ठीक है। यह इधर माइनस में है, इधर आएगा तो प्लस में, तो तीन सौ अठहत्तर और प्लस तीन सौ अठहत्तर, आ इधर गुना में, इधर आएगा तो भाग में, इधर बच गया one plus ten by hundred के पावर टी। इसको सॉल्व करते हैं तो आठ आठ सोलह के छः हासिल एक, सात है चौदह पंद्रह के पाँच हासिल एक, तीन तीन छः सात बटा अठारह सौ बराबर one plus ten by hundred के पावर टी, इस तरह हुआ। अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो आ, आप ध्यान से बोर्ड पर देख सकते हैं किस तरह सॉल्व करेंगे। छः से काटते हैं, छः तिरी अठारह जीरो जीरो, फिर छः एकम छः, छः दूना बारह और छः छः के छत्तीस, फिर छः से छः पच्चीस तीस और छः दूना बारह और छः एकम छः, इधर इक्कीस आया। अब इसको सॉल्व करते हैं, आप बोर्ड पर देख सकते हैं, इधर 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 क्या होगा, इक्कीस बटा पचास और इधर बटा का जोड़ा बनाते हैं, एलसीएम सौ हो गया, सौ प्लस दस बटा टी, इक्कीस बटा पचास अब बराबर एक सौ दस बटा सौ के पावर टी, जीरो जीरो कट गया। इसी को हमको सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, एक्स, एक्स के पावर दो तो पहले से ही है, ठीक है, और गुना में रूट के लिए एक बटा दो और गुने एन लिख देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे एन ना लिख करके हम यहाँ पे एन लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे दो रहता है तो यहाँ दो लिखते हैं और यहाँ पे जो रहता है वही लिखते हैं, ठीक है। तो एक्स के पावर दो और गुने एक बटा एन हो गया, और फिर इसके पावर में लिखेंगे एन बटा दो और फिर इसके पावर में लिखेंगे दो, इस तरह लिख देंगे। इसको सॉल्व करेंगे, एक्स पावर दो एकम दो और बटा एन और गुने एन बाई दो और गुने दो, तो दो से दो कैंसिल, एन से एन कैंसिल, एन के पावर दो हमारा सही उत्तर हो गया। और ये ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही ऑप्शन होगा। इस तरह इसके आगे वाले प्रश्न को आप देख सकते हैं, इसको सॉल्व करना है। क्वेश्चन है रूट थ्री के पावर फाइव इंटू नाइन के पावर टू बराबर three n into three root three, और हमको एन का मान निकालना है। तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, आप ध्यान से बोर्ड पर देखिए, इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, रूट तीन को हम इस तरह लिख सकते हैं तीन के पावर एक बटा दो, क्योंकि वर्गमूल का चिन्ह यह भी होता है और यह भी होता है, ठीक है। तो इसको हम तीन के पावर एक बटा दो लिख सकते हैं और गुने पाँच, और इसको इस तरह लिख सकते हैं तीन का स्क्वायर के पावर दो और बराबर थ्री एन गुने थ्री रूट थ्री। सॉल्व कीजिए इसको, तीन के पावर पाँच कम पाँच बटा दो और गुने तीन के पावर दो दूना के चार और बराबर तीन एन गुने तीन रूट तीन। इस, इसको हम आगे बढ़ाएं तो इस तरह हो जाएगा, गुना में बेस सब जब सेम हो तो पावर को जोड़ते हैं, तो तीन के पावर पाँच बटा दो और प्लस चार और बराबर तीन एन गुने तीन गुने तीन के पावर एक बटा दो, इसको इस तरह लिख सकते हैं। इसको सॉल्व करें तो क्या हो जाएगा, तीन के पावर दो एक, एक के लघुत्तम दो पाँच बटा सोचो का सोलह बराबर तीन एन गुने तीन के पावर एक और एक बटा दो, तो तीन के पावर तीन बटा दो इस तरह हो जाएगा, डेढ़ हो जाएगा, एक और आधा डेढ़, तो डेढ़ का सिंबल है तीन बटा दो। इसको सॉल्व करें तो तीन के पावर सोलह पाँच इक्कीस बटा दो बराबर तीन एन गुने तीन के पावर तीन बटा दो, गुना में इधर रहेगा तो भाग में, तो तीन के पावर इक्कीस बटा दो और बटा तीन के पावर तीन बटा दो बराबर तीन एन। तो इसको सॉल्व करेंगे, भाग में जब बेस सेम हो तो पावर को घटाते हैं, तीन के पावर इक्कीस बटा दो और माइनस तीन बटा दो बराबर तीन एन। तीन से तीन कैंसिल हो गया, बेस जब सेम है बराबर में है तो कैंसिल हो गया, तो एन का वैल्यू निकालेंगे दो दो के एलसीएम दो और इक्कीस माइनस तीन बराबर एन, घटेगा तो अठारह बटा दो बराबर एन, कितना आया, इसलिए एन का मान छः आया और यही हमारा सही उत्तर होगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट ऑप्शन होगा। इस तरह इसके आगे वाले प्रश्न को आप बोर्ड पर देख सकते हैं। बहत्तर नंबर सवाल है, यदि इफ एक्स के power four plus one by x के पावर फोर बराबर वन वन नाइन हो तो एक्स के पावर तीन माइनस वन बाई एक्स के पावर तीन का मान हमको निकालना है। तो इसको हम आगे सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा लंबा जाएगा, आप ध्यान से देखिए। इसको इस तरह लिख सकते हैं, x square plus one by x के स्क्वायर का होल स्क्वायर और बराबर वन वन नाइन, इस तरह लिख सकते हैं, ठीक है। अब इधर ये स्क्वायर है, इसको अब हम सॉल्व करेंगे ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तो हो जाएगा तो A square plus two A B plus B square इस तरह हो जाएगा। फिर इसको हम आगे सॉल्व करेंगे तो इस, इसको ये तो ये कैंसिल हो गया, इस दोनों को हम एक कर सकते हैं, x square plus one by x square, दोनों जगह स्क्वायर है तो दोनों को हम होल स्क्वायर लिख सकते हैं। आप प्लस में क्या हो गया टू। अब इसका जो मान है, इसका मान कितना था एक सौ उन्नीस, इसके बदले इसको लिखे थे, इसका मान एक सौ उन्नीस है, तो क्या हम इसके जगह पे इसका मान लिख सकते हैं, इसके जगह पे एक सौ उन्नीस लिखेंगे, एक सौ उन्नीस प्लस दो बराबर एक सौ इक्कीस, ठीक है। इधर क्या बचा है, इधर एक सौ उन्नीस की जगह पे इधर क्या बचा है, x square plus one by x square का होल स्क्वायर, यहाँ भी x square plus one by x square का होल स्क्वायर, इस तरह इधर ये स्क्वायर है, उधर जाएगा तो क्या चढ़ जाएगा रूट, ठीक है। तो इस तरह x square plus one by x square का मान कितना आया ग्यारह, हमारा इसका राइट ऑप्शन राइट आंसर आया। इस तरह इसको हम आगे सॉल्व करेंगे तो आगे आप बोर्ड पर देख सकते हैं, ठीक। इसी तरह इसका मान निकालने के लिए हम इसी तरह हम इसको सॉल्व करेंगे, x minus one by x का होल स्क्वायर बराबर a square minus two A B plus B square, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। फिर इसको हम आगे बढ़ाएंगे तो यह आगे इस तरह होगा, एक्स स्क्वायर यहाँ पे ये और ये कैंसिल हो जाएगा, माइनस में टू बचा और प्लस वन बाई एक्स के पावर टू बचा, इस दोनों को पास लेंगे x square plus one by x square अब माइनस टू। अब यहाँ पे यहाँ पर इसका मान रख सकते हैं तो यहाँ पे ग्यारह रखेंगे, ग्यारह माइनस दो घटेगा तो कितना आया नौ। इस तरह हमारा इसका मान निकल के आया। अब इसी तरह हम आगे पुट करेंगे, ठीक इसी तरह हम यहाँ पर बनाते हैं x minus one by x का होल क्यूब, इसको हम लिख सकते हैं इसकी जगह पे इस, इस तरह लिख सकते हैं ना। फिर इसको हम सेट करेंगे, इसका फार्मूला होगा ए क्यूब अब minus one by x cube minus three into x minus one by x, इसको सेट करेंगे तो यहाँ पे x cube minus one by x cube, इसी का मान निकालना है, इसको इसी तरह लिख देंगे x cube minus one by x cube और minus three into x minus वन बाई एक्स के जगह पे हम क्या लिखेंगे, इसके जगह पे यहाँ पर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पे x minus दो का होल स्क्वायर का मान नाइन आया है, तो यदि स्क्वायर इधर इधर जाएगा तो क्या चलेगा, रूट चलेगा। तो x minus one by x का मान कितना आया, तीन आया। तो x minus one by x के जगह पे हम क्या लिखेंगे, तीन। तो यहाँ पे x cube minus one by x cube अब बराबर तितरी के नौ आया, ठीक है। इस तरह हम इसको आगे बढ़ाएंगे तो फिर इसके जगह पे हम तीन लिख सकते हैं, तीन का एस, तीन का cube, x minus one by x का तीन लिख सकते हैं ना, तीन का क्यूब, तो तीन का क्यूब इतना सत्ताईस और बराबर इधर क्या बचा, ए, इधर नौ माइनस में इधर आएगा तो प्लस में, हाँ बराबर x cube minus one by x cube जो रहेगा तो छत्तीस, इसलिए x cube minus one by x cube बराबर थर्टी सिक्स हमारा राइट आंसर आया। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर होगा। थोड़ा सा लंबा है बट बनाइएगा तो बन जाएगा। तो इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। यदि, यदि नौ सौ निन्यानवे एक्स प्लस आठ सौ अट्ठासी वाई बराबर तेरह सौ बत्तीस हो, समीकरण फर्स्ट मान लेंगे, और आठ सौ अट्ठासी एक्स प्लस नौ सौ निन्यानवे वाई बराबर पाँच सौ पचपन हो, तो हमको x square minus y square का मान निकालना है। तो आप इसको देख सकते हैं, थोड़ा सा लंबा है, इसको पहले भाग करके छोटा कर दिया जाए तो दोनों में ग्यारह से भाग करेंगे, तो इसमें ग्यारह से भाग करेंगे तो ग्यारह नवा निन्यानवे, और फिर ग्यारह नवा नहीं, एक से ग्यारह से भाग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ग्यारह नौ बार में आ जाएगा नौ एक्स प्लस आठ वाई बराबर, इसको भाग करेंगे ग्यारह से तो कितना आया, आएगा एक से ग्यारह से भाग करेंगे तो इसको एक से ग्यारह से भाग करेंगे तो आ जाएगा बारह। फिर इसी तरह इसमें करेंगे तो आठ एक्स प्लस नौ वाई बराबर कितना आया, पाँच आ गया। इसको समीकरण तीन मानेंगे और इसको चार मान लेंगे। दोनों को इक्वल करने के लिए किसी एक में करना पड़ेगा गुना, तो आठ में नौ, इसमें नौ से गुना करेंगे और इसमें आठ से गुना करेंगे, तो नौ नौ इक्यासी आ एक्स प्लस नौ आठ बहत्तर वाई आ बराबर बारह नौ एक सौ आठ, फिर आठ आठ चौंसठ एक्स आ प्लस आठ नौ बहत्तर वाई आ बराबर आठ पच्चीस चालीस। अब सॉल्व करेंगे इसको तो ये दोनों तो कैंसिल हो गया, ग्यारह में चार गया सात और यहाँ पे सात में से छः गया एक, सत्रह एक्स बराबर अड़सठ, सत्रह चौका अड़सठ, चार बार में कट गया, इसलिए एक्स का मान कितना आया, चार निकल के आया। एक्स का वैल्यू कितना निकल के आया, चार। और हमको क्या निकालना है, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का मान निकालना है। तो एक्स का मान निकल गया, वाई का मान निकालने के लिए किसी समीकरण में पुट करेंगे, समीकरण जो छोटा है उसी में पुट करेंगे। लिखेंगे समीकरण थर्ड में एक्स बराबर फोर रखने पर, समीकरण थर्ड क्या है, nine x plus eight y equal twelve, जहाँ एक्स वहाँ पर फोर लिखेंगे तो नाइन इंटू फोर और प्लस एट वाई बराबर ट्वेल्व, तो थर्टी सिक्स प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में एट वाई बराबर ट्वेल्व माइनस थर्टी सिक्स घटेगा तो चौबीस माइनस में आठ गुना में उधर जाएगा तो भाग में आठ के चौबीस, वाई का मान कितना आया, माइनस तीन आया। अब हमको क्या निकालना है, X square minus Y square का मान निकालना है। तो एक्स के जगह पर हम क्या पुट करेंगे, फोर का स्क्वायर और माइनस वाई के जगह पर माइनस थ्री का स्क्वायर, तो सिक्सटीन माइनस नाइन घटेगा तो सात, जो हमारा सही उत्तर होगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो option number option number B हमारा सही उत्तर होगा, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस तरह का सवाल बहुत बार एग्जाम में आता है और आता भी है। तो चौहत्तर नंबर सवाल आप बोर्ड पर देख सकते हैं। दो समान त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज एम एन पी में यदि ए बी सवा दो सी एम, एम पी साढ़े चार सी एम और पी एन साढ़े सात सी एम हो तो एम एम कोण ए सी बी बराबर एम कोण एम एन पी और एम कोण ए बी सी और एम कोण एम पी एन है तो भुजा बी सी की लंबाई सेंटीमीटर में कितनी होगी, इसी के मान हमको निकालना है। दोनों त्रिभुज समरूप है, पहले चित्र बनाते हैं। एक ये त्रिभुज हो गया और एक ये त्रिभुज हो गया और इसकी लंबाई कितनी है, ये जो है सवा दो सेंटीमीटर है और ये जो है साढ़े चार सेंटीमीटर है। इसका नाम है ए बी सी और इसका नाम है एम ए। तो दोनों चित्रों में क्या दिख रहा है, त्रिभुज ए बी सी एवं त्रिभुज एम पी एन जो है समरूप है। तो इसकी लंबाई जो होगा और इसकी लंबाई जो होगा दोनों का अनुपात, ठीक है, और इसकी लंबाई और इसकी लंबाई दोनों का अनुपात जो होगा एक दूसरे के बराबर होगा। ए बी बटा एम पी बराबर बी सी बटा एन पी। ए बी का मान हम पुट कर लिए, एम पी का भी पुट कर लिए, बी सी का मान निकालना है और एन पी का मान भी पुट कर लीजिए। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कराएंगे तो ये, ये पॉइंट से पॉइंट तो हट गया एक, एक अंक है इसलिए, तो पाँच नौ पैंतालीस और पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, फिर पॉइंट से दो जीरो नीचे आ गया, पॉइंट ये हट गया, ठीक है। तो पंद्रह छः के नब्बे, साठ बार में कट गया। अब ये का इसको कट करेंगे बारह पच्चीस साठ और पाँच का बीस और पचास पच्चीस, पैंतालीस बार में कट जाएगा। अब कटेगा नहीं कटेगा, तो इसको भाग करेंगे तो इस संबंध में आएगा बी सी का मान कितना होगा, बी सी का मान हमारा निकल के आएगा सब पौने चार सेंटीमीटर हमारा निकल के आएगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ये जो होगा हमारा राइट ऑप्शन होगा। इस तरह हम आगे वाले प्रश्न को देखें तो आगे आगे वाला प्रश्न है, एक दिए गए समबाहु त्रिभुज, एक समबाहु त्रिभुज ए बी सी है, ए बी सी बन गया,
जिसमें D E F D E F
मध्य बिंदु है भुजा का, डी ई और एफ
हो गया। क्रमशः ए बी बी सी और ए सी के मध्य बिंदु है तो चतुर्भुज चतुर्भुज B E F D,
B ये यहाँ होगा बी ई एफ डी, ये वाला चतुर्भुज जो है ये
बी ई एफ डी पूर्णतः क्या होगा, ये मतलब क्या होगा, आयत होगा कि वर्ग होगा कि समांतर चतुर्भुज होगा कि समलंब चतुर्भुज होगा। इसको सॉल्व करने से पहले आप बोर्ड पर देखिए जो जो दिया हुआ उसको लिखें। गुण धर्म मतलब थ्योरम का अनुसार डी एफ का जो मान होगा बी ई के मान के बराबर होगा,
डी एफ का जो मान होगा बी ई के मान के बराबर होगा, क्योंकि समबाहु त्रिभुज के अंदर बना है तो इक्वल होगा, आगे ई एफ का जो मान होगा वो ए बी का आधा होगा, मतलब ई एफ, ई और एफ इसका जो मान होगा पूरा ए बी का क्या होगा, आधा होगा।
होगा ना जी। इसी तरह आगे हम देखें तो आगे क्वेश्चन के अनुसार
ई एफ का जो मान होगा वो बी डी के बराबर होगा, ई एफ का जो मान होगा वह बी डी के बराबर होगा, ये और ये इक्वल होगा। और इसी तरह
ए बी का जो मान होगा वो बी सी के बराबर होगा, डी ई एफ का जो मान होगा वो ई एफ के बराबर होगा। जब बराबर हो रहा है तो सब क्या है,
तो इस तरह यही निष्कर्ष निकल रहा है कि यह इसके इक्वल है और यह इसके इक्वल है, यानी बी ई बराबर ई एफ बराबर डी एफ बराबर बी डी, मतलब चारों भुजा क्या है, इक्वल है, ठीक है। और कोई भी कोण नब्बे डिग्री का नहीं है, कोई दो न्यून कोण है तो दो अधिक कोण है। तो इस तरह ये चतुर्भुज जो बन रहा है क्या बनेगा, सम चतुर्भुज कहलाएगा। तो सम चतुर्भुज इसका राइट ऑप्शन होगा। यदि
ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर होगा। इस तरह अगला प्रश्न लिखा हुआ है, एसी ऐसे वृत्त की जीवा है जिसका केंद्र ओ है। यदि बी चाप एसी पर कोई बिंदु है और कोण ओ सी ए का मान 20 डिग्री हो तो कोण ए बी सी का परिमाण क्या होगा। तो जिस तरह सवाल बोल रहा है उस तरह हम फिगर बनाएं तो फिगर में एक, एक सर्किल है और इसमें क्या है ओ ए सी, यहाँ ओ, यहाँ ए और यहाँ सी, और यहाँ क्या है, यहाँ बी है। यह 20 डिग्री है। ये दोनों भुजा इक्वल है, जब ये 20 डिग्री है तो ये भी 20 डिग्री होगा। आ, हम जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोनों का मान 180 होता है, तो दो को एक सौ चालीस, दो को चालीस हो गया, तो 180 में से 40 घटेगा तो 140 बचेगा। ये कितना हो गया, 140 डिग्री हो गया। ठीक है, अब इस कोण का हम मान निकालेंगे तो हम जानते हैं कि एक पॉइंट पर 360 डिग्री का कोण बनता है। 360 डिग्री में से 140 घट जाएगा तो बचेगा कितना, 220 डिग्री। और ये जो होगा इसका जो मान होगा, इसका मान क्या होगा, दुगुना होगा। तो इस तरह हम कोण ए बी सी का मान निकालेंगे तो क्या करेंगे, 220 का क्या करेंगे, आधा करेंगे तो कितना आएगा, 110 आएगा। और यही हमारा सही उत्तर होगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट ऑप्शन होगा। इसके आगे वाले प्रश्न को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सवाल है एक समकोण त्रिभुज के शीर्ष के निर्देशांक।
ये समकोण त्रिभुज हो गया
और इसके शीर्ष के निर्देशांक कितने कितने हैं, यहाँ पे है P
और Q और R और यहाँ क्या है, S
है। इसका निर्देशांक सात कोमा चार है और इसका है तीन कोमा चार और इसका है तीन कोमा आठ।
हमको इसका निर्देशांक निकालना है। तो याद रखना है जब समकोण त्रिभुज में समकोण वाले शीर्ष पर जो रेखा बिंदु होता है वही आधार पर होता है। तो तीन, तीन कोमा चार यहाँ है तो तीन कोमा चार यहाँ भी होगा। इस तरह
ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए
तीन कोमा चार हमारा राइट ऑप्शन होगा।
आगे वाला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको स्क्रीन पर देख सकते हैं।
थीटा का मान दिया हुआ है 45 डिग्री,
इसलिए हमको क्या निकालना है, सेक थीटा
और प्लस कोसेक थीटा का मान निकालना है। तो सेक थीटा के जगह क्या लिखेंगे, पैंतालीस डिग्री और प्लस कोसेक पैंतालीस डिग्री, तो सेक पैंतालीस डिग्री का मान रूट टू और इसका भी मान रूट टू, ठीक है। तो दोनों का जोड़ करेंगे तो टू रूट टू हमारा सही उत्तर होगा।
यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर
सी हमारा सही उत्तर होगा। हैं, I hope सारे प्रश्न आपको समझ में आ रहे होंगे। यदि आ रहे हैं तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो प्रॉब्लम आ रही है कमेंट के माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं
और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस तरह हम आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है वन, सवाल है one plus cot square A बटा वन प्लस कोसेक
ए। इसका हम
इसको हम सॉल्व करना है, हमको सॉल्व करना है इसको। क्या हम इसके जगह पे इस तरह ले सकते हैं, one plus
cosec square A minus one, इसका फार्मूला होता है तो लिख दिए, और फिर वन प्लस कोसेक ए इस तरह लिख सकते हैं।
फिर इसको हम आगे सॉल्व करेंगे तो ये इस तरह हो जाएगा one plus cosec A plus
cosec square A minus one बटा वन प्लस कोसेक ए।
फिर कोसेक को कॉमन करेंगे तो यहाँ हो जाएगा cosec A into one plus cosec
A बटा वन प्लस कोसेक ए, ये और ये कैंसिल हो गया तो बचा क्या कोसेक
ए हमारा सही उत्तर बचा। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर
डी हमारा राइट ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न थोड़ा धुंधला दिख रहा है, फिर भी आप इसको एडजस्ट कीजिए।
सवाल है, बाह्य को निम्नलिखित में से कौन सा आलेखी निरूपण संभवी बारंबारता को दर्शाता है? इनमें से कौन संभवी बारंबारता को सही से दर्शाता है? तो सही उत्तर इसका होगा
तोरण, तोरण वक्र संचयी बारंबारता जो है यही सही से दर्शाता है।
यदि बात करें ऑप्शन की तो ऑप्शन नंबर
सी जो होगा हमारा सही उत्तर होगा इस क्वेश्चन।
अगले प्रश्न को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, लिखा हुआ है दो समान समकोण,
दो समकोण त्रिभुज है, आप बोर्ड पर देख सकते हैं।
एक है
एल एम एन
और एक है ओ पी क्यू,
ठीक है,
और
इसका मान दिया हुआ है अड़तालीस सी एम और
इसका दिया हुआ है छत्तीस सी एम।
यहाँ इसका मान निकालना है और ये दिया हुआ है बारह सी एम। इस टाइप से एक और क्वेश्चन आया था 2019 में, हम 10 मिनट पहले बनाए हैं, आप देख सकते हैं। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो दोनों त्रिभुज जो है समरूप है, आप देख सकते हैं दोनों जो त्रिभुज है क्या है, समरूप है। तो समरूप है तो इतना बटा इतना और इतना बटा इतना क्या होगा, इक्वल होगा। तो अड़तालीस बटा छत्तीस अब बराबर एक्स बटा बारह, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो बारह भाग में इधर के गुना में अड़तालीस बटा छत्तीस आ गुने बारह आ बराबर एक्स, बारह छत्तीस आ सोलह अड़तालीस, इसलिए एक्स का मान कितना आया, सोलह आया। तो यही हमारा राइट ऑप्शन होगा, सोलह सी एम जो होगा हमारा सही उत्तर होगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा हमारा सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न जिसका चित्र आप बोर्ड पर देख सकते हैं, सवाल है दी गई आकृति में ओ केंद्र है तो x किसके बराबर है, मतलब x का वैल्यू हमको निकालना है। किसका वैल्यू निकालना है, x का। कोण P का मान 90 डिग्री है, कोण S का मान निकालेंगे तो 180 डिग्री में से 90 प्लस 35 घटा देंगे, आप चित्र देख सकते हैं। तो 180 माइनस नौ तीन बारह एक सौ पच्चीस से घटेगा तो पैंसठ डिग्री आया है। एस का मान कितना है, पैंसठ डिग्री, ठीक है। और कोण एस का जो मान है चित्र के अनुसार कोण आर के बराबर है, आप चित्र देख सकते हैं बोर्ड पे। तो जब दोनों का मान इक्वल है तो इसलिए कोण आर भी पैंसठ डिग्री ही होगा। सॉरी गलती हुआ है, एक आदमी घटाओ, पचपन डिग्री होगा, पचपन डिग्री। जब कोण एस पचपन डिग्री है तो कोण आर भी पचपन डिग्री होगा।
इस तरह ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी
हमारा राइट ऑप्शन होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि x plus three x square plus k x plus बारह के गुणनखंड हो
तो के का मान निकालना है।
ओके, तो आप बोर्ड पर देख सकते हैं, क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। X plus three x square plus k x plus twelve
का गुणनखंड है तो के का मान हमको निकालना है। जब x प्लस थ्री बराबर जीरो शून्य के बराबर करते हैं तो तीन प्लस में हो जाएगा माइनस में, x बराबर माइनस तीन आया। अब इस इसमें माइनस तीन को रखेंगे, x बराबर माइनस तीन रखने पर आप बोर्ड पर देख सकते हैं तो x square plus k x plus बारह बराबर जीरो, तो x जब क्या लिखेंगे माइनस तीन का स्क्वायर आ प्लस के गुने माइनस तीन आ प्लस बारह बराबर जीरो, तो तीन का स्क्वायर नौ माइनस के square plus plus minus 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 three के हो गया यहाँ पे आ प्लस बारह बराबर जीरो, बारह नौ इक्कीस, इक्कीस प्लस में माइनस में तो के बराबर माइनस इक्कीस, अब माइनस तीन गुना में हो जाएगा तो भाग में माइनस माइनस कट गया तीन सौ तो इक्कीस, इसलिए के का मान कितना आया सेवन आया। यदि ऑप्शन
की बात करें तो ऑप्शन नंबर
ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट ऑप्शन होगा।
आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, सवाल है यदि इस, इस समीकरण x square minus six
K x
plus five बराबर जीरो हो, एक मूल क्या दिया हुआ है,
एक मूल पाँच हो, तो के का मान निकालना है। इसके पहले जिस तरह सवाल बना था इसी तरह ये भी बनेगा, इसको भी इसी तरह बनाएंगे। जहाँ एक्स है वहाँ पाँच रखेंगे, तो x square minus six k x plus five बराबर जीरो। तो यहाँ पे एक्स जगह क्या लिखेंगे, फाइव का square minus six k into five plus five बराबर जीरो। तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस आ माइनस छः पच्चीस तीस के आ प्लस पाँच आ बराबर जीरो। पच्चीस आ पाँच तीस, तीस प्लस में उधर जाएगा माइनस में, तीस गुना में उधर भाग में, तो के बराबर माइनस तीस आ बटा माइनस तीस कट जाएगा, इसलिए के का वैल्यू कितना आया, वन आया।
यही हमारा राइट, राइट ऑप्शन होगा। यदि ऑप्शन की बात करें
तो ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। इस तरह हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न को आप देख सकते हैं,
eight x square minus eighteen x plus nine
का गुणनखंड करना है। तो पहले सही क्रम में यह है कि नहीं देखेंगे, सही क्रम में है पावर में दो एक जीरो, ठीक है। और फर्स्ट में लास्ट में गुना करेंगे तो आठ नौ बहत्तर और एक्स स्क्वायर। अब पहले वाले को इस तरह लिख देंगे और लास्ट वाले को भी इस तरह लिख देंगे और देखेंगे कि क्या करें कि जोड़ घटाव करने पर ये आए और गुना भाग करने पर ये आए। तो देखिए यहाँ पर ध्यान से, बारह छः बहत्तर आ बारह छः अठारह, तो माइनस बारह एक्स आ माइनस छः एक्स, माइनस बारह माइनस छः माइनस अठारह माइनस माइनस प्लस बारह छः बहत्तर एक्स एक्स स्क्वायर, दोनों का काम हो जा रहा है। कॉमन करेंगे चार एक्स, तो यहाँ चार दूना आठ एक्स और माइनस चार तीन बारह, और यहाँ पर तीन कॉमन करेंगे तो थ्री के नौ टू एक्स माइनस थ्री, दोनों सेम आ गया तो हम सही बनाए हैं। तो फोर एक्स और माइनस थ्री को एक में कर देंगे और इस दोनों में से किसी एक को लिख देंगे और यही हमारा गुणनखंड हुआ। और देखेंगे ऑप्शन में कौन ऑप्शन
मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर
ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट ऑप्शन होगा। थोड़ा सा इसको पहले कर दिया, इसको बाद में कर दिया है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा सही उत्तर होगा। इस तरह BIHAR POLYTECHNIC ENTRENCE EXAM का पूरा मैथ का सॉल्यूशन ख़त्म हुआ। ये तो अब हम फिजिक्स का सॉल्यूशन बनाएंगे। तो ऐसा ही आप हमको सपोर्ट करते रहिए और हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।